श्री राधे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Bhakti Bhajan production में स्वागत है। मैं विजेंद्र आज आपके लिए एक और नई कहानी लेके आया हूँ। आज की कहानी है कि सबसे बड़ा सबसे बड़ा धन कौन सा होता है। तो आइए इसके ऊपर मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ। एक राजा था, बड़ा ही ईमानदार था, लेकिन एक बार जंगल में भटक गया, काफ़ी दूर निकल गया। पशु पक्षियों को देखता हुआ, प्रकृति को देखता हुआ, नज़ारा लेता हुआ। अब जब जंगल में भटका है तो बारिश होने लगी। अब थोड़ा परेशान हुआ लेकिन चलता गया। चलते चलते एक गांव आया। गांव में पहुंचा है, वहां पर उसे तीन बालक दिखाई दिए। थोड़े से वो बालक गरीब घर के थे। उन बालकों ने राजा को देखा और प्रणाम किया। राजा ने कहा कि बेटा तुम कहाँ से हो? उन्होंने कहा कि राजन हम यहीं पास से ही हैं, हमारा घर पास में है। तो उन्होंने राजा से पूछा कि आपको कुछ चाहिए? तो राजा ने कहा मुझे भूख और प्यास लगी है, कुछ हो तो ला दो। अब तीनों बच्चे भागे भागे गए घर पे और जो कुछ भी था, जैसा भी था, रोटी सब्जी और जल लेके आए, पानी लेके आए, राजा को दिया है। राजा ने पानी पिया, भोजन किया, पानी पिया, बड़ी आत्मा तृप्त हुई। फिर राजा ने कहा कि बेटा तुम्हें कुछ चाहिए तो बता दो, मैं तुम्हें दूंगा। तो बच्चों ने पूछा कि आप हमें सच में देंगे कि मजाक कर रहे हैं? राजा ने कहा कि बेटा मैं तुम्हें सच में दूंगा, मजाक क्यों करूंगा। तब एक बालक ने कहा अगर आप मुझे देना ही चाहते हो तो मुझे एक, एक दो रथ दे दो और एक बड़ा सा बंगला बनवा दो, घर बनवा दो बड़ा सा। राजा ने कहा ठीक है बेटा, मैं तेरी इच्छा पूरी करूंगा। फिर दूसरे बच्चे से कहा कि बेटा तेरे को कुछ चाहिए? उसने कहा हाँ मुझे भी चाहिए। वो भी खुश हो गया कि पहले बच्चे को दिया तो मुझे भी देंगे। तो राजा ने पूछा कि बेटा तेरे को क्या चाहिए? तो उसने कहा कि मुझे ना आप खूब सारा पैसा दे दो, धन दे दो। बोले क्या करेगा? बोले धन से तो सारी चीज़ें खरीदी जा सकती हैं, मुझे जो चाहिएगा मैं खरीद लूँगा। राजा ने कहा ठीक है बेटा, मैं तेरे को धन दूंगा। अब तीसरा बच्चा भी बातें सुन रहा था। तीसरे बच्चे ने सोचा मेरा भी नंबर आ सकता है। तो राजा ने तीसरे बच्चे से भी पूछ लिया कि बेटा तेरे को कुछ चाहिए? मैंने दोनों को कुछ ना कुछ दिया है, तेरे को भी मैं कुछ दे दूंगा, तू बता। पैसा चाहिए, धन चाहिए, बंगला चाहिए, रथ चाहिए, घोड़े चाहिए, क्या चाहिए? तब वो बो-, वो बालक बोला कि राजन मुझे इनमें से कुछ भी नहीं चाहिए, ना तो मुझे पैसे चाहिए, ना मुझे धन चाहिए, ना मुझे घोड़े चाहिए, ना हाथी चाहिए, ना रथ चाहिए, ना बंगला चाहिए। बोले बेटा फिर तेरे को चाहिए क्या? उसने कहा कि राजन सच बताऊं, मैं खूब पढ़ लिखना चाहता हूँ, विद्या ग्रहण करना चाहता हूँ, शिक्षा प्राप्त करना चाहता हूँ। तब राजा ने कहा ठीक है बेटा। और राजा ने उसका दाखिला एक अच्छे से गुरुकुल में करवा दिया। वहाँ वो पढ़ लिख कर वह वो पढ़ने लिखने लगा। अब पढ़ने लिखने के साथ साथ उसकी बुद्धि बड़ी प्रखर थी। हर बार कक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त करता, ऐसे ऐसे आगे बढ़ता गया। कुछ समय बीता, सभी युवान हो गए, तीनों बालक। और जो बुद्धिमान था, जिसने पढ़ाई मांगी थी, वो राजा के महल में राजा का मंत्री बन के आ गया, क्योंकि बड़ा विद्वान था। राजा को सलाह देता कि राजन आप ऐसा करो, राजन आप ऐसा करो। लेकिन बाकी दो बच्चों का क्या हुआ? देखिए, जिसने रथ और बंगला मांगा था, ऐसी होनी हुई कि बाढ़ आ गई, तबाही हुई और उसका घर भूकंप आया। भूकंप बाढ़ दोनों में खराब हो गया, तहस नहस हो गया और रथ भी बेचारे का काम नहीं आया, सब खत्म हो गया। और जो दूसरा बच्चा था, जो युवा हो गया, उसने सारा धन अपनी ज़रूरत की चीज़ों में, अय्याशियों में लगा दिया। फ्री का पैसा कितने दिन टिकता है? एक ना एक दिन तो ख़त्म होना ही है। और वो पैसा भी ख़त्म हुआ और वो निर्धन हो गया। अब दोनों जो दोस्त थे, वो तीसरे दोस्त उस विद्वान मंत्री के पास आए और आकर के कहते कि हमारी दशा बड़ी ही ख़राब है, हम दोनों फिर से गरीब हो गए, कुछ तो बताओ। तब उसने कहा कि भाई, इस दुनिया में सबसे बड़ा धन विद्या है, विद्या धन है, और विद्या धन से बड़ा कोई धन नहीं है। अगर आप विद्या का धन है तो आप दोबारा से पैसे कमा सकते हो, सतमार्ग पर जा सकते हो, अच्छे काम कर सकते हो, लेकिन आपको ज्ञान ही नहीं है क्या करना है, तो आप कितने भी अमीर हैं, आपका पैसा खराब हो जाएगा। तो उसके कहने पर राजा ने दोबारा से उन दोनों दोस्तों की मदद की है और दोनों दोस्तों को फिर से पढ़ाना शुरू किया है ताकि वो एक अच्छे इंसान बन सके। इस तरह से इस कहानी का अर्थ पूरा हुआ कि सबसे बड़ा धन जो है वो विद्या धन है। तो मेरे भाई बहन, हो सके तो विद्या अर्जित करना और उसे सत्कार्य में लगाना। तो ये कहानी मुझे कहीं पढ़ने को मिली, मैं आप तक लेके आया। आगे भी कुछ कथा कहानियाँ, किस्से प्रसंग आप तक लाता रहूँगा। आज की कथा को यहीं विराम। आपको मेरा प्रणाम। जय जय श्री राधे।